सूप्रबाद बच्चों, कल हमने दो अक्षर वाले शप्ट पड़े थे अब आप सभी को शप्ट की जानकरी बहुत अच्छे से हो गई है उसे और अच्छी तरों से सीखने के लिए हमने शप्ट के साथ जुड़े हैं कुछ सवाल लेकर आई हो तो शुरू करते हैं हमारा पहला सवाल है जोड़ी बनाओ जिससे हम अंग्रेजी में कहते हैं इस और चित्र लगाया है और उसके बाजु में उनके शप्ट लगाए हमें चित्र की अच्छे से पैचान करनी है फिर उसे उस चित्र के शप्ट के साथ जोड़ना है तो हमारा पहला चित्र है चट अब हम दूसरी और देखेंगे चट बस चट होता है नहीं चट चट यहाँ तो हम चट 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 के चित्र को चट चट की शब्द के साथ जोड़ते हैं फिर हमारा अगला चित्र है बस बस अब हम देखेंगे बस बस कहां लिखा है बस बस हाँ तो बस बस को उसके साथ जोड़ेंगे फिर अगला शब्द है हमारा दस अब हमें शब्द दस को उस और डोड़ना है उन दस होता है नहीं इख दस होता है नहीं दस दस हाँ दस तो दस को उसके साथ जोड़ेंगे फिर हमार अगला चित्र आता है उन अब उन को उसके शब्द के साथ जोड़ेंगे इख उन होता है बच्चो नहीं उना उन हाँ तो अब उना उन को उसके साथ अब आखरी चित्र है इख अब इख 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 हाँ तो इख इख को जोड़ेंगे तो ये हो गया जोड़ी बनाओ match the picture to the word चित्र को उसके सही शब्द के साथ जोड़ना है सब आपको अच्छे से समझ में आया बच्चो धन्यवाद